हेलो एवरीवन, इस वीडियो में सिंपल suit की ड्राफ्टिंग करेंगे। इसके लिए चार फोल्ड में कपड़ा रखा है, ये फोल्डेड साइड है और उधर ओपन साइड है। यहाँ पर लंबाई लेनी है, यहाँ पर मैंने 38 इंच ली है, आपकी जितनी भी है ले लें और दो इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पर हम शोल्डर का निशान लगाएंगे सात इंच पे और यहाँ पर आर्म होल की निशान लगेगा तो ये लगाएंगे साढ़े सात इंच पे। यहाँ पर चेस्ट का निशान लगेगा तो यहाँ पर इसे इस तरह लाइन लगा लेनी है। यहाँ पर लगेगा कमर का निशान, ये साढ़े सात इंच पर लगाएंगे और इसके बाद हिप का निशान लगाएंगे, ये निशान लगेगा पंद्रह इंच पर और इन निशानों को सीधा कर लेना है, ये भी इसी तरह सीधा कर लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ चेस्ट का निशान लगना है, तो जितनी भी आपकी चेस्ट है उसका हमें चौथा पार्ट लेना है, चार से हमें भाग कर देना है, दस इंच आ जाएगा और दो इंच हमें यहाँ पर मार्जिन के लिए लेना है, लूजिंग इसमें पहले ली हुई है। और यहाँ पर कमर का निशान लगेगा, तो यहाँ पर जितनी भी आपकी कमर है लगा लें। यहाँ पर मेरी छत्तीस इंच है, छत्तीस को चार से भाग देना है, नौ इंच आ जाएगा, दो इंच मार्जिन के लिए रखेंगे। और इसी तरह यहाँ हिप का निशान लगाएंगे। हिप यहाँ पर मेरी फोर्टी टू इंच है, फोर्टी टू इंच को हमने चार से भाग दिया, साढ़े दस इंच आया और दो इंच यहाँ पर मार्जिन का रख लेंगे, डेढ़ इंच भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये निशान लग गए हैं। अब इन निशानों को मिला लेंगे, यहाँ से भी मिला लेना है और ये मार्जिन का है, इससे भी इस तरह से मिला लेना है। इसके बाद यहाँ बॉटम का निशान लगेगा, जितना भी आपको घेर रखना है रख लें। यहाँ पर मैंने बारह इंच रखा है और ये निशान यहाँ पर मिला देना है और जो मार्जिन का है उसे भी नीचे तक ले जाना है। तो यहाँ पर अब ये लगेगी शेप हमारी आर्म होल की। यहाँ से डेढ़ इंच लेना है, ये बैक के लिए लेना है और फ्रंट के लिए एक इंच लेना है और यहाँ से इसको मिला देना है, शेप दे देनी है और फ्रंट की शेप लगनी है, आधा इंच अंदर को लेना है और यहाँ से ये शेप लगानी है और यहाँ ये एक इंच लिया है, इसके साथ मिलाते हुए शेप देंगे। तो ये शेप लग गई है। गले को बनाना है, यहाँ पर अढ़ाई इंच नॉर्मल होता है हमारा गला चौड़ाई में और यहाँ से लंबाई जितनी रखनी है रख सकते हैं, सात इंच मैंने ली है। इसका यहाँ पर हमें बॉक्स बना लेना है और कोई भी शेप यहाँ पर दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने राउंड शेप दी है और यहाँ बैक का निशान भी लगाएंगे और यहाँ पर जितना आपको रखना है रख सकते हैं। मैंने तीन इंच रखा है और ये भी इसी तरह शेप दे देनी है और यहाँ पर आधा इंच डाउन करेंगे और इस तरह से इसको मिला देना है।
तो इस तरह से देखिए हमारी ये suit की ड्राफ्टिंग हो गई है। इसी तरह से हमें इसकी कटिंग कर देनी है। वीडियो अच्छा लगे लाइक इलास्टिक डालना सीखेंगे। ये इलास्टिक आप अपनी प्लाजो पैंट में, सलवार में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सलवार में डाल रही हूँ। तो इसके लिए हमें इलास्टिक कितनी लेनी है, जैसे आपकी हिप 42 इंच है, उसमें हमें उसमें से सात इंच माइनस कर देना है और उतनी इलास्टिक हमें चाहिए। आपकी जितनी भी हिप है उसमें से छः या सात इंच कम कर दें। अब यहाँ पर यह कपड़ा इस तरह फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगने के बाद अब हमें यहाँ पर ये इलास्टिक इस तरह से रखनी है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। अब लगाएंगे यहाँ पर सिलाई। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए इस तरह इलास्टिक हमारी अंदर है और ये सिलाई जो हम लगाएंगे ये हमारी इलास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए, ये सिलाई कपड़े पर लगनी चाहिए। इस तरह से हमें ये सिलाई लगानी है। तो बड़ी ही आसानी से हमारी ये सिलाई लग जाती है। तो ओनली यही ध्यान रखना है कि इलास्टिक के ऊपर थोड़ी भी सिलाई नहीं आनी चाहिए। तो इस तरह कपड़े को हमें सेट करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो जब तक हमारी ये सिलाई लग रही है, वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस तरह देखिए हम कपड़े को सेट करते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो आसानी से हमारी ये सिलाई लग जाती है। इस तरह देखिए हमारी सिलाई यहाँ पर लग के कंप्लीट हो गई है। यहाँ से शुरू की थी वहीं से हमारी यहाँ पर ख़त्म हो गया है। अब यहाँ पर इस कपड़े को इस तरह से निकाल के यहाँ पर देखिए ये सिलाई लगने के बाद इस तरह प्लीट्स आ गए हैं। अब इन प्लीट्स को सेट करना है, चारों ओर हमारे सेट हो जाए तो इस तरह से हमें यहाँ पर खींचना है। तो ये प्लीट्स हैं, ये सारे हमारे इक्वल हो जाएंगे चारों साइड से। तो इस साइड से भी खींच लेना है तो बराबर हो जाएंगे, दोनों साइड से पकड़ के ऐसे खींचेंगे। अब सेंटर में भी हमें सिलाई लगानी है तो लगा सकते हैं, इस तरह रखना है तो इस तरह भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सेंटर की सिलाई लगाऊंगी, इससे क्या अच्छी पकड़ रहती है, जो इलास्टिक है बीच में घूमती नहीं है। तो यहाँ पर ऐसे रखना है। अब पीछे थोड़ा सा कपड़ा खींचना है और ये आगे का भी इस तरह खींचना है और सेंटर से ये सिलाई लगा देनी है। थोड़ा थोड़ा कपड़ा पकड़ना है और इस तरह खींच के हमें ये पूरी जो सिलाई है लगा देनी है। तो इस तरह से देखिए बड़ी ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये इलास्टिक डल के रेडी हो गई है। तो ये मैंने सलवार पूरी कंप्लीट कर दी है। इस तरह हमारी सलवार भी बन के रेडी हो गई है। तो ये हमारा आइडिया आपको कैसा लगा? आइडिया अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसका जो मोहरी का डिज़ाइन है वो भी मैंने वीडियो डाला है, आप चेक कर सकते हैं चैनल पर जाके।